हेलो दोस्तों, आज ये एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखिए, इस तरह से ये फ्लेम में बन के आता है। ये इस तरह से बना हुआ है। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन में, बेबी के प्रोजेक्ट में, गर्ल्स स्वेटर में और जेंट्स स्वेटर में भी डाल सकते हैं। लेडीज़ कार्डिगन में आपको बॉर्डर बनाने की ज़रूरत नहीं है। बॉर्डर की जगह आप इसी को शुरू करिएगा। और जो आप गर्ल्स स्वेटर बनाएँगे तो उसमें आपने बॉर्डर बनाना है या जेंट्स स्वेटर में बॉर्डर बना के फिर डिज़ाइन को शुरू करिएगा। इसके लिए आपको नाइन के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस एक स्टिच यहाँ पे एक्स्ट्रा रखिएगा और एक स्टार्टिंग में, ये डिज़ाइन के लिए। और जो हम एक्स्ट्रा स्टिच हमेशा रखते हैं सिलाई के लिए वो अलग से रखिएगा। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो है। फर्स्ट रो आपने सिर्फ एक बार डालनी है, उसके बाद आप जब भी डिज़ाइन को रिपीट करोगे तो आपने थर्ड रो से शुरू करना है। तो फर्स्ट और सेकंड रो हमारी एक बार ही डलेगी बेस में, जहाँ पे हम शुरू करेंगे। उसके बाद जब भी हमने डिज़ाइन बनाना है तो हम थर्ड और थर्ड रो से शुरू करते हुए उसे कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट रो किस तरह से डलेगी एक बार दिखा दूंगी मैं आपको। दे स्टार्ट करिए, कास्ट ऑन कर लीजिए। ये मैं पहली फर्स्ट रो आपको बता रही हूँ किस तरह से डलनी है। तो स्लिप करेंगे स्टिच को, पहले स्टिच को एक सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच हमें लेफ्ट साइड को बनाने हैं। इस तरह से दो का एक करिए, धागा अपनी तरफ ही रखिएगा और दो स्टिचेस एक साथ बनाइएगा। सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात सीधे बना लिए। इसी को आपने फिर से अगेन रिपीट करना है। तो ये हमारा एक्स्ट्रा वाला स्टिच था, इसे मत गिनिएगा। रिपीट करने के लिए आपने यार्न ओवर से शुरू करना है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिचेस लेफ्ट साइड को बनाएंगे इस तरह से और सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये सात हो गए। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है। फिर से यार्न ओवर करिएगा लेफ्ट साइड को दो स्टिच एक साथ और सात सीधे। इसी तरह रिपीट करते हुए फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लीजिए। सेकंड रो उल्टी तरफ से बनेगी, सारी सिलाई उल्टी बनाइएगा, कुछ नहीं करना है, सिंपल प्लेन उल्टी सिलाई बना दीजिए और इसे कंप्लीट कर लीजिए। फिर हम थर्ड रो से डिज़ाइन को शुरू करेंगे।
तो हमने यहाँ पे आ गए हैं, मैं जैसे सेंटर में हूँ तो मैं इसे थर्ड रो से शुरू करूँगी। तो आपने पहले फ़र्स्ट और सेकंड रो डाल ली है तो अब हम थर्ड रो को शुरू करेंगे। तो पहला स्टिच स्लिप कर दीजिए, बनाइएगा नहीं, एक सीधा बनाइए, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। अब ये लेफ़्ट वाला स्टिच आ गया है तो यहाँ पे हमें दो स्टिचेस एक साथ बनाने हैं लेफ़्ट तरफ़ को। इस तरह से दो स्टिचेस ले लीजिए और लेफ़्ट साइड को दो का एक कर दीजिए। छः सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। यहाँ यान ओवर से शुरू करिएगा इसे, तो ये सेट कंप्लीट हो गया है। फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा, लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएँगे, इस तरह से दो का एक कर दीजिए। छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने अगेन फिर से रिपीट करना है। यार्न ओवर करिएगा, एक सीधा, फिर लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएँगे और छः सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए और रॉन्ग साइड में सारी सिलाई उल्टी बनाइएगा। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब हम यहाँ पे दो सीधे बनाएँगे, एक, दो। ये लेफ़्ट साइड वाला स्टिच आ गया है तो स्लिप करिए, वापस सिलाई में लीजिए और दो स्टिचेस को एक साथ बनाइए। पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। ये एक्स्ट्रा स्टिच को छोड़ दीजिए, यार्न ओवर से हम शुरू करेंगे तो ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है। तो पहले धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, एक, दो। अब लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएँगे, स्लिप करिए, वापस सिलाई में लीजिए और दो स्टिचेस को इस तरह से बैक लूप से एक साथ बना दीजिए। पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है जितनी बार भी बनाओगे, और रॉन्ग साइड में सारी सिलाई उल्टी डलेगी।
रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक सीधा धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे तीन सीधे हैं तो तीन सीधे बनाइए। एक, दो, तीन तीन सीधे बना लिए। लेफ़्ट साइड वाला स्टिच आ गया है तो इन्हें स्लिप करेंगे और दो स्टिचेस को एक साथ इस तरह से दो का एक कर देंगे, एक स्टिच बना देंगे दो स्टिचेस का। अब हमें यहाँ पे चार सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है, जितनी बार भी बनाओगे। तो स्टार्ट हमने करा था यान ओवर से। तीन सीधे, एक, दो, तीन। अब ये लेफ़्ट साइड वाला स्टिच है, स्लिप करिए, वापस से सिलाई में लीजिए और दो स्टिचेस को इस तरह से एक साथ बना दीजिए। चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को अगेन आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है। यान ओवर तीन सीधे, फिर दो स्टिच एक साथ बनाएँगे लेफ़्ट साइड को और चार सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए और रॉन्ग साइड सारी उल्टे में बना लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक सीधा धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब हम यहाँ पे चार सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। चार सीधे बना लिए। ये लेफ़्ट साइड का स्टिच आ गया है तो स्लिप करके वापस से सिलाई में लेंगे और दो स्टिचेस को एक साथ बनाएँगे। तीन सीधे, एक, दो, तीन। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को हमें फिर से दोबारा रिपीट करना है। तो यान ओवर करेंगे। चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। दो स्टिचेस को एक साथ बनाएँगे लेफ़्ट साइड को। तो स्लिप करके वापस सिलाई में लेंगे और दोनों को एक साथ बना देंगे और तीन सीधे, एक, दो, तीन। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। अगेन इसी को आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है। यान ओवर, चार सीधे, दो स्टिचेस एक साथ और फिर तीन सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए और रॉन्ग साइड वैसे ही बना लीजिए। रॉन्ग साइड हमारी कंप्लीट हो गई है, सीधी तरफ़ आ गए हैं।
पहला स्टिच उतार लेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच सीधे बना लिए। ये लेफ़्ट साइड वाला स्टिच आ गया है तो दो स्टिच एक साथ बनाने हैं हमें। स्लिप करके वापस सिलाई में लीजिए और दो स्टिचेस इस तरह से बैक लूप से एक साथ बना लीजिए। दो सीधे, एक, दो। इसी को आपने फिर से रिपीट करना है तो एक बार फिर से देख लीजिए। यार्न ओवर करेंगे, धागा अपनी तरफ़ रखिएगा, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब यहाँ पे लेफ़्ट साइड को जाएगी सिलाई तो दो स्टिच एक साथ बनाएँगे, स्लिप कीजिए, वापस सिलाई में लीजिए और इस तरह से दो स्टिच एक साथ बना दीजिए। फिर दो सीधे, एक, दो। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है हर बार और रॉन्ग साइड कंप्लीट कर लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः सीधे बन गए। अब ये लेफ़्ट साइड वाला स्टिच है तो यहाँ पे दो स्टिच एक साथ बनेंगे। स्लिप कीजिए, वापस से सिलाई में लीजिए और दो स्टिचेस को इस तरह से एक साथ बना दीजिए, एक सीधा। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है तो एक बार फिर से देख लीजिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, छः सीधे, धागा आगे ही रखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः सीधे बना लिए। अब यहाँ पे दो स्टिच एक साथ बनेंगे तो स्लिप कीजिए, वापस सिलाई में लीजिए और इस तरह से दो स्टिचेस को एक साथ बना दीजिए और एक सीधा। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है और रॉन्ग साइड वैसे ही बनेगी, सारी उल्टी सिलाई बना लीजिए। रॉन्ग रो हमने कंप्लीट कर ली है। यहाँ पे अब आप देखिए, यहाँ पे एक स्टिच रह गया है। हमने सात से शुरू करा था, सात के बाद छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक में आ गए हैं जहाँ पे हमारे दो स्टिच एक साथ बनेंगे। तो यहाँ पे हमने अब जो हमारी सेकंड जो फ्लेम बन रही है इस तरह से राइट साइड को जा रही है, इसे हमें शुरू करना है। ये एक हमारी लेफ़्ट साइड को आ रही थी यहाँ से ऐसे, अब हमें ये राइट साइड वाली बनानी है तो इसे शुरू करेंगे जब हमारे पास यहाँ पे एक स्टिच रह जाएगा इसके साथ, लेफ़्ट वाले स्टिच के साथ, तब शुरू करना है इसे। तो शुरू करते हैं इसे।
धागा पहले स्लिप करिए, एक सीधा बनाइए, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, एक, दो। अब दो स्टिच राइट साइड को बनेंगे एक साथ, तो इन्हें सीधे ही बना देंगे। इस तरह से दो स्टिच लीजिए और दो का एक कर दीजिए। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन। अब आप लेफ्ट साइड वाले स्टिच के पास आ जाओगे। ये देखिए यहाँ पे इन्हें हमें स्लिप करके दो स्टिच एक साथ बना देने हैं। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को हम फिर से दोबारा से रिपीट करेंगे। तो पहले हम धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, राइट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएंगे। तो इस तरह से दो स्टिच ले लीजिए और सीधा ही इन्हें बना दीजिए। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन। अब ये लेफ्ट साइड वाला स्टिच आ गया है, तो इन्हें स्लिप करिए और वापस से सिलाई में लेके दोनों को एक साथ बना दीजिए। अगेन एक बार फिर से देख लीजिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, दो स्टिच राइट साइड को एक साथ बनाएंगे। इस तरह से दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन, और अब लेफ्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएंगे। इस तरह से स्लिप कीजिए, वापस से सिलाई में लेके दो स्टिच एक साथ बना दीजिए। ये एक्स्ट्रा वाला स्टिच है और ये सिलाई का स्टिच है, इसे मैं ऐसे ही बनाऊंगी। इसी को रिपीट करते जाइए। अगेन रॉन्ग साइड में आपने सारी सिलाई उल्टी डालनी है। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, अब तीन सीधे बनाइएगा, एक, दो, तीन, तीन सीधे बना लिए। अब ये राइट साइड वाला स्टिच है हमारा, तो ये दो स्टिच एक साथ बनेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने दोबारा से फिर से रिपीट करना है। तो ये हमारा एक्स्ट्रा स्टिच था जो डिज़ाइन के लिए हमने रखा था, तो इसलिए हमने स्टार्टिंग में तीन सीधे बनाए हैं। अब जब आप रिपीट करोगे तो आपने यहाँ पे दो सीधे बनाने हैं, दो सीधे, अब ये राइट साइड वाला स्टिच आ गया है। ये देखिए यहाँ पे ये दो स्टिच एक साथ बनेंगे राइट साइड को। एक सीधा धागा अपनी तरफ़ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये चार हो गए। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को अगेन रिपीट करेंगे तो एक बार फिर से देख लीजिए, जब हमने स्टार्ट करा था तो हमने तीन सीधे डाले थे। ये सिलाई वाले स्टिच को छोड़ के तीन सीधे डाले थे। तीन सीधे हमने इसलिए डाले थे क्योंकि हमने जैसे हमारे नौ का सेट डिज़ाइन था तो हमने एक स्टिच एक्स्ट्रा यहाँ पे रखा था डिज़ाइन के लिए और एक सिलाई के लिए। तो दो स्टिच हमारे एक्स्ट्रा वाले चले गए। तो उसके बाद अगर आप देखोगे तो एक, दो दो सीधे, फिर उसके बाद दो राइट साइड को एक साथ बनाए, फिर एक, फिर यान ओवर, फिर चार। एक बार फिर से देख लीजिए, दो सीधे बनाएँगे। अब ये राइट साइड को स्टिच आ गया है तो इन्हें दोनों को एक साथ बनाएँगे। एक सीधा धागा अपनी तरफ़ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। और ये मेरा एक्स्ट्रा स्टिच है, डिज़ाइन के लिए जो मैंने रखा था वो है, तो इसे मैं सीधा बनाऊँगी और ये मेरा सिलाई वाला स्टिच है। इसी तरह से करते हुए इसे रिपीट कर लीजिए और रॉन्ग साइड कंप्लीट कर लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार दीजिए। ये हमारा एक्स्ट्रा डिज़ाइन का स्टिच है जो हमने रखा है, उसे सीधा बना लीजिए इस तरह से। अब यहाँ से हम डिज़ाइन को शुरू करेंगे, तो ये एक्स्ट्रा वाले स्टिच को काउंट मत करिएगा, डिज़ाइन को यहाँ से रिपीट करना है हमने। तो एक सीधा, अब राइट साइड को दो स्टिच एक साथ बनेंगे, दो सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने फिर से अगेन रिपीट करना है। तो जो हमने एक्स्ट्रा स्टिच रखा है वो इसलिए रखा है क्योंकि जब हम सिलाई वाला एक स्टिच रखेंगे उसके बाद हमें यहाँ पे यार्न ओवर करना है। डिज़ाइन स्टार्ट हमारा यार्न ओवर से हो रहा है, तो हमने एक स्टिच एक्स्ट्रा रखा है सिलाई के लिए। जब हम दोबारा से सिलाई करेंगे, जब हम अपना जॉइंट पल्ले जोड़ेंगे तो ये तो सिलाई में चले जाएगा, तो उसके बाद आपका यार्न ओवर आ जाएगा। तो उसके लिए हमने एक स्टिच एक्स्ट्रा रखा है यहाँ पे, तो इसे ज़रूर रखिएगा। डिज़ाइन हमारा यहाँ से शुरू होगा, इन दो स्टिचेस को छोड़ के यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो रहा है। तो इसी को रिपीट करेंगे अगेन।
तो पहले हमने एक सीधा बनाया था तो एक सीधा बना लीजिए। यहाँ पे आपके पास यहाँ पे राइट साइड का ट्विस्ट आ गया है, ये देखिए दो स्टिच एक साथ बने हुए हैं, तो इन्हें वैसे ही बना लीजिए, दो स्टिच एक साथ बना लीजिए। दो सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से इसे रिपीट करते जाइएगा। पहले एक सीधा, फिर दो स्टिच एक साथ बनाएंगे, फिर दो सीधे, यार्न ओवर और चार सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए और रॉन्ग साइड वैसे ही बनाइए, सारी उल्टे में। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को बना लीजिए सीधा। अब यहाँ पे हमारे राइट साइड वाला ट्विस्ट आ गया है, तो दो स्टिच एक साथ बनाएंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे और चार सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को हमें फिर से दोबारा रिपीट करना है। तो रिपीट करने के लिए यहाँ पे ये देखिए दो स्टिच एक साथ बनेंगे राइट साइड को, तो इन्हें एक साथ बना लीजिए। तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार सीधे हो गए। इसी को आपने अगेन रिपीट करते जाना है। दो स्टिच एक साथ बनाएंगे राइट साइड को, फिर तीन सीधे यार्न ओवर करेंगे और चार सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए और रॉन्ग साइड बना लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ आ गए हैं। अब जब हमारा ये राइट साइड का स्टिच है वो हमारे इस वाले स्टिच में आना है, तो ये लाइन मिक्स होके बनेगी। तो इसे देख लीजिए कैसे बनाना है। शुरू करेंगे, पहले स्लिप करेंगे, एक सीधा बना लीजिए, साइड का स्टिच है, दो स्टिच एक साथ बनाएंगे इस तरह से, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पे आपने तीन सीधे डालने हैं, एक, दो, तीन। अब ये हमारा एक हमारा इस साइड का रह गया है स्टिच और एक इस साइड का स्टिच है जो हमारे एक सेट का इधर का स्टिच लेंगे और एक दूसरे सेट का स्टिच लेंगे। ये देखिए, ये यहाँ पे हमारा एक स्टिच यहाँ पे ये एक्स्ट्रा है तो ये चार चार आठ हुए और ये एक नौ हो गया। तो उसी तरह से यहाँ से भी हमने चार और चार आठ और एक नौ, ये दोनों स्टिच हमने दोनों सेट में से एक एक स्टिच ले लिया है और इन्हें हम दोनों को एक साथ बना देंगे। इस तरह से दो का एक कर दिया। अब हम चार सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार। चार सीधे बना लिए। अब यहाँ पे यार्न ओवर करेंगे, धागा अपनी तरफ करिए और फिर से तीन सीधे बनाइए। एक, दो, तीन। अब ये फिर से वहीं पे आ गए हम, आ, सेंटर में आ गए हैं दोनों सेट के बीच में। तो एक स्टिच हम इस सेट से लेंगे और एक इस, इस तरफ से लेंगे और इन्हें दोनों को एक साथ बना देंगे इस तरह राइट साइड को। दो स्टिच एक साथ बनाएँगे। फिर से अगेन चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, और ये मेरे लास्ट के स्टिच हैं। इसी को आपने रिपीट करना है। आपने सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आपने यहाँ से जब हमने शुरू करा है तो यहाँ पे हमने पहले दो स्टिचेस एक साथ बनाए हैं, उसके बाद हमने तीन सीधे बनाए हैं। यार्न ओवर करिएगा, फिर उसके बाद तीन सीधे बनाइएगा, दो स्टिच एक साथ, फिर चार सीधे यार्न ओवर, फिर तीन सीधे, फिर दो स्टिच एक साथ, फिर से दोबारा चार सीधे यार्न ओवर, फिर तीन सीधे, दो स्टिच एक साथ। इसी को रिपीट करते जाइएगा। चार सीधे यार्न ओवर, तीन सीधे, दो स्टिच एक साथ, अगेन फिर से चार सीधे यार्न ओवर, तीन सीधे, दो स्टिच एक साथ। इसी तरह रिपीट करते हुए इसे एंड तक बना लीजिए और रॉन्ग साइड आपकी जो सिलाई है वैसे ही डलेगी, सारी उल्टे में डलेगी, तो इसे कंप्लीट कर लीजिए। रॉन्ग साइड हमारी कंप्लीट हो गई है, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक सीधा बनाएंगे, दो स्टिच एक साथ बनाएंगे राइट साइड को इस तरह से, तीन सीधे, एक, दो, तीन, तीन सीधे बना लिए। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, एक, दो। अब यहाँ पे राइट साइड को दो स्टिच एक साथ बनने हैं तो इन्हें बना लीजिए।
इस तरह से बना लीजिए दो स्टिच एक साथ। अब हम यहाँ पे पाँच सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ़ करेंगे। दो सीधे, एक, दो। अब दो स्टिच राइट साइड को एक साथ बनाएँगे। अगेन पाँच सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये मेरा लास्ट में है, मैं इसे रिपीट नहीं कर रही हूँ तो मैं इसे यान ओवर करके सीधा ही बनाऊँगी चारों स्टिचेस को। अगर आप रिपीट कर रहे हो, जैसे आपके नेक्स्ट स्टिच आएँगे तो आपने फिर से अगेन दो सीधे बनाने हैं और दो सीधे बनाने के बाद राइट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाइएगा और फिर पाँच सीधे बनाइएगा। इसी तरह से इसे रिपीट करते जाइएगा और रॉन्ग साइड आपकी वैसे ही बनेगी जैसे हम बना रहे हैं। इसे आपने ऐसे ही बनाना है, दो सीधे और दो राइट साइड को दो एक साथ बनाएँगे, फिर उसके बाद पाँच सीधे यान ओवर, इसी को आपने रिपीट करते जाना है। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच उतार लीजिए, एक एक्स्ट्रा स्टिच है ये हमारा, उसे हम सीधा बनाएँगे। उसके बाद दो स्टिच एक साथ बनाएँगे। राइट साइड को तीन सीधे बनाइए, एक, दो, तीन। तीन सीधे बना लिए, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। अब ये राइट साइड वाला स्टिच आ गया है तो इसे सीधा ही दो स्टिच एक साथ बना दूँगी। इस तरह से छः सीधे बनाइए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः सीधे बना लिए। अगेन इसी को रिपीट करूँगी, यहाँ से आप शुरू करिए, यान ओवर एक सीधा, दो स्टिच एक साथ और फिर छः सीधे। तो यहाँ पे ये देखिए, ये नेट के पास आ गई हूँ तो धागा अपनी तरफ करूँगी, एक सीधा। अब यहाँ पे राइट साइड के दो स्टिच एक साथ बनेंगे, छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सीधे। अब ये देखिए, ये फिर से अगेन धागा आ गया है जाली वाला, तो धागा अपनी तरफ करूँगी। अगर आप बना रहे हो, रिपीट कर रहे हो, तो आप एक सीधा और दो राइट साइड को स्टिच बनाइएगा और फिर छः सीधे बनाइएगा। मैंने ये लास्ट में हूँ तो मैं ये सीधे चार स्टिच बनाऊँगी, एक, दो, ये तीन हो गए और ये एक चार और ये एक्स्ट्रा मैंने रखा था डिज़ाइन का जो स्टिच है वो है और ये सिलाई का स्टिच है। इसी को आपने रिपीट करना है, यान ओवर, एक सीधा, दो स्टिच एक साथ और फिर छः सीधे। इसी को रिपीट करते जाइए, रॉन्ग साइड बना लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। जैसे हमने लेफ़्ट साइड से घटाते हुए एक स्टिच रह गया था हमारा, तो हमने राइट साइड टर्न शुरू करी थी। उसी तरह राइट साइड से घटाते हुए एक स्टिच हमारा यहाँ पे रह गया है, तो हम अब इसे लेफ़्ट साइड को टर्न कर देंगे। जो हमारी ये वाली सिलाई है, इस तरह से ये लेफ़्ट साइड को जा रही है, उसे शुरू करना है अब हमें। तो पहला स्टिच स्लिप करेंगे। ये हमारा साइड वाला एक्स्ट्रा स्टिच है डिज़ाइन का, उसे सीधा बना लीजिए। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो स्टिच एक साथ बनाएँगे लेफ़्ट साइड को, इस तरह से दो स्टिच बना दीजिए। धागा अपनी तरफ़ ही रखिएगा, इस तरह से बना दीजिए। तीन सीधे, एक, दो, तीन। ये धाग, ये देखिए ये चेन के पास आ गए हैं, यहाँ पे हमें धागा आगे करना है और यहाँ राइट साइड के ये दो स्टिच आ गए हैं जो हमें एक साथ बनाने हैं, तो इन्हें एक साथ बना दीजिए। इसी को अगेन फिर से रिपीट करना है आपने बनाने के लिए। तो दो स्टिच हमने एक साथ बना लिए हैं, तो दो सीधे बनाएँगे, एक, दो, दो सीधे बना लिए। अब यहाँ पे धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच लेफ्ट साइड को बनाएँगे इस तरह से, फिर तीन सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन। अगेन यहाँ चेन के पास आ गए हैं तो धागा अपनी तरफ करिए और दो स्टिच राइट साइड को बना दीजिए। अगेन फिर से वैसे ही शुरू करेंगे तो दो स्टिच सीधे बनाएँगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच लेफ्ट साइड को बनाएँगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन। यहाँ चेन के पास आ गए हैं तो धागा अपनी तरफ करेंगे। अगर आप रिपीट कर रहे होगे तो यहाँ पे आपके पास जो है साइड में चेन आएगी जो राइट साइड को जा रही होगी, तो आपने यहाँ पे दो स्टिचेस एक साथ राइट साइड को बना देने हैं। मैंने नहीं बनाए थे तो अब मैं इन्हें धागा अपनी तरफ करके दो सीधे बनाऊंगी, एक, दो, इस तरह से धागा अपनी तरफ करके दो सीधे बना के यहाँ पे मैं राइट में साइड में यहाँ पे दो स्टिच इस तरह से एक साथ बनाऊंगी।
सॉरी, लेफ़्ट साइड को बनाऊँगी इन्हें इस तरह से स्लिप करके वापस से सिलाई में लेके लेफ़्ट साइड को दो स्टिच इस तरह से बना दूँगी। और ये मेरे लास्ट के स्टिच हैं, इन्हें मैं ऐसे ही बनाऊँगी। इसी तरह रिपीट करते जाइएगा इस सिलाई को। जैसे मैंने यहाँ स्टार्टिंग से शुरू करी है, इसी तरह से शुरू करके इसे बनाते जाइएगा। रॉन्ग साइड बना लीजिए। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है और हमारा सेट भी कंप्लीट हो गया है, डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है। इसी को आपने फिर से दोबारा रिपीट करना है, लेकिन रिपीट करने के लिए आपने फ़र्स्ट रो को नहीं डालना है, थर्ड रो से शुरू करेंगे। फ़र्स्ट रो में हमारा डिज़ाइन डलेगा और सेकंड हमारी उल्टी डली थी। थर्ड रो से जो हमने डिज़ाइन शुरू करा था वहाँ से हमने डिज़ाइन को रिपीट करना शुरू करना है। तो इसी तरह रिपीट करते जाओगे तो ये डिज़ाइन कंप्लीट होता चला जाएगा। कैसा लगा डिज़ाइन मैसेज ज़रूर करिएगा। पसंद आया हो तो लाइक और फॉलो ज़रूर करिएगा। एक बार फिर से देख लीजिए रिपीट कैसे शुरू करेंगे। थर्ड रो से हमने रिपीट शुरू करनी है, तो पहला स्टिच हम स्लिप करेंगे, एक सीधा बनाइए। ये हमने एक्स्ट्रा जो स्टिच रखा था वो वाला है। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा बनाएंगे, दो स्टिच लेफ़्ट साइड को बनाएंगे। ये हमारी थर्ड रो है, रिपीट पैटर्न शुरू हो गया है हमारा। छः सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है नाइन स्टिचेस का। इसी को आपने दोबारा से रिपीट करना है, तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा स्लिप करेंगे स्टिच को और लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएंगे जैसे हमने थर्ड रो में बनाया था। तीन सॉरी छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सीधे बना लिए। अगेन नेट के पास आ गए हैं, ये देखिए यहाँ से नेट शुरू हो रहा है, तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएंगे और छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये लास्ट का स्टिच है हमारा एक्स्ट्रा वाला और एक सिलाई वाला। इसी को आपने अगेन फिर से रिपीट करते जाना है और ये बनता जाएगा डिज़ाइन हमारा। ये देखिए ये कुछ इस तरह से बन के आ गया है। डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ मैसेज ज़रूर करिएगा और जाते जाते फॉलो करना ना भूलिएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को फॉलो ज़रूर करिएगा। Thank you.